आज की वीडियो वे हम आपको ओरा सोर माउथ हलसर टेबलेट के बारे में जानकारी देंगे जिसका इस्तिमाल मुग के चालों के लिए किया जाता है तो इस वीडियो में पूरा डिटेल में जानेंगे इसको किन किन समस्याओं में यूज किया जाता है इसको कैसे इस्तिमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price कितनी है, इसके content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो वीडियो को पूरी देखें, ताकि आपको orasor mouth ulcer tablet के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके तो orasor mouth ulcer tablet, इसके market price की बात करें तो 78 रुपए इसकी market price है, जो की 10 tablet का artistry पाता है इसकी जो market price है, समय के साथ साथ कम्या जादे हो सकती है, और इसके company की बात करें तो इसको wings biotech limited company के दोरा बनाया जाता है तो आईए जान लेते हैं इसके content के बारे में, तो इसमें riboflavin, इसके अलामा folic acid, niacinamide और lectic acid bacillus होता है तो आईए जान लेते हैं इसके usage के बारे में, औरा सोर mouth ulcer tablet का इस्तिमाल किन-किन समस्याओं में किया जाता है तो इस tablet का इस्तिमाल mouth ulcer यानि कि मुह के चालों को ठीक करने के लिए किया जाता है मुह के चालों में दर्द हो, सूजन हो, तो उसे ये बहुत ही जल ठीक करता है बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि बहुत सी दवाएं या जेल लगा चुके हैं, फिर भी मुह के चाले ठीक नहीं हो रहे हो तो वे लोग इस tablet का इस्तिमाल कर सकते हैं, बहतर result के लिए इसका जेल भी आता है तो उसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं, मुह के चाले जो की गलत खान पान के कारण या फिर पेट साप नहीं हो रहा हो, या पान गुट का मसाला खाने से, या फिर एंटिबियोटिक दवा खाने से हो जाते हैं तो इसको ठीक करने के लिए ये बहुत ही रहतीन टबलेट है तो आईए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में इसको कितनी मातरा में इस्तिमाल करना चाहिए तो इस टब्लेट को एक टल डिव्यक्त एक गोली सुबा और एक गोली साम खाना खाने के बार ले सकते हैं और इसको तीन से पांस दिन तक लेना होता है इसके अलामा अगर इसका इस्तिमाल 6 से 12 साल के बच्चों के बीच में कर रहे हैं तो एक टब्लेट दिन में एक बार दिया जाता है और उनको भी 3 से 5 दिन तक इसको दिया जाना चाहिए और इसको लेने से पहले अपने डाक्टर से परामस जरूर लेना चाहिए तब इसका इस्तिमाल करना चाहिए और आये जान लेता है ओरा सोर माउथ हलसल टबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं तो इस टबलेट के साइड इफेक्ट बहुत ही कम देखे जाते हैं लेकिन अगर इसमें मुदूद कांटेंट से किसी को ऐलर्जी है तो कुछ side effect हो सकते हैं वैसे इसके side effect बहुत ही कम देखे जाते हैं तो यह थी हमारी आज की जानकारी ओरा सोर माउथ अलसर टब्लेट के बारे में वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लें